एक अनदर यहाँ पे Best OS का अपडेट आ चुका है हमारे पोको के F5 device के लिए और आज की इस वीडियो में इसी का कंप्लीट डिटेल देने वाला हूँ कि ये रोम कैसा है। भाई खड़ा होकर वीडियो बना बना के थक गया हूँ, आज सोचा कि बैठ के थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में वीडियो बनाया जाए। तो वीडियो के ऊपर फोकस करना क्योंकि ये रोम पर्सनली मुझे बहुत पसंद आया है। और इसके पहले मैंने आपको एक फॉक्स ओएस का रिव्यू किया था जो कि दी बेस्ट के नाम से मैंने टाइटल भी रखा है और वो रोम मुझे रियली में काफ़ी सुपर लगा है। लेकिन उस रोम और इस रोम के बीच में क्या क्या डिफरेंस देखने को मिलता है, दोनों में से किसे पिक करना चाहिए, वो चीज़ें मैं इस वीडियो में कवर करता चलूँगा ताकि आपको सिलेक्ट करने में दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हो। अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो Subscribe. यहाँ पे हमारा जो है एओडी है वो प्रॉपर काम करता है, आपको शायद वीडियो में दिखाई नहीं दे रहा होगा बट हाँ ये वर्किंग है। साथ साथ फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका प्रॉपर वर्किंग रहता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। ऐप्स ओपनिंग क्लोजिंग भी आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। और अनदर यहाँ पे आप देखो फोल्डर का जो कस्टमाइजेशन है वो थोड़ा एडवांस आपको मिल जाता है, जो कि यहाँ पे टू इंटू वन और वन इंटू टू देखने को यहाँ पे मिल जाता है। आपको डिस्प्ले की क्वालिटी थोड़ी सी डाउन इसलिए लग रही होगी क्योंकि मैंने यहाँ पे प्राइवेसी गार्ड लगा रखा है, जो कि आपको यहाँ पे साइड करने के बाद दिखाई नहीं देगा बिल्कुल ही, जिसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा मैट फिनिशिंग है तो आपको थोड़ा अलग दिखाई दे रहा होगा। बट ये काफ़ी अच्छा स्किन है जिसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया है, मैं भी कुछ टाइम बाद आपको मिलेगा। बाकी यहाँ पे हम आते हैं तो आपको देखने को मिलता है माई डिवाइस के अंदर, जो कि मी वाई जेड के एडिशन है, जो कि 14.0.8 के ऊपर रन कर रहा है, जो कि 7.6 का ये वर्जन है और ये रियली में काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। बाकी यहाँ पे डिटेल इन्फो की बात करें तो एंड्रॉयड 13 पर रन कर रहा है, जो फॉक्स का वीडियो मैंने आपको दिया है वो भी एंड्रॉयड 13 पे ही रन कर रहा था और वो भी काफ़ी सुपर रहा था। यहाँ पे 5 मंथ का 2025 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट कर दिया गया है, जबकि वहाँ पे फॉक्स एडिशन में आपको ओल्ड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता था, तो एक यहाँ पे एडवांटेज नजर आ जाता है। साथ साथ ये हमारा है जो मी यानी एम आई ग्लोबल वर्जन पे बेस है, जो कि ये भी एक अच्छी बात है, एडवांटेज है। साथ साथ यहाँ पे कर्नल वगैरह आप यहाँ पे देख ही सकते हो। बाकी स्मूथनेस की बात करें तो यहाँ पे काफ़ी सही है, बट यहाँ पे देख सकते हो स्प्रिंगी एनिमेशन नहीं है, जबकि उसके अंदर स्प्रिंगी एनिमेशन ऐड किया गया था I think. तो ये एक थोड़ा सा एडवांटेज उधर चला जाता है, जबकि यहाँ पे उससे कुछ खास नीड मैं कहूँगा कि नहीं है, लेकिन हाँ रहता है तो बेटर रहता है। बाकी यहाँ पे हम बात करें जो कि हमारा लैंग्वेज सपोर्ट की, तो यहाँ पे आपको मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो आप किसी भी नेटिव लैंग्वेज में यूज कर सकते हो। बाकी फ्लोटिंग विंडो, मेमोरी एक्सटेंशन वगैरह आपको देखने को मिलता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो आसानी से। कॉल टूल बॉक्स वगैरह भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती। ऐप्स के अंदर वही सिमिलर से फीचर्स मिलते हैं। बैटरी के अंदर आते हैं तो स्क्रीन ऑन टाइमिंग यहाँ पे ऐड किया गया है, बट इसका जो टाइमिंग है वो ओनली ऑन 9 मिनट है, तो ये एक्यूरेट नहीं है। ऐसा लग रहा है जैसे कि जस्ट अभी फ़ोन को मैंने बूट किया है और यूज करके रिव्यू देने लग गया, बट ऐसा नहीं है। इसे मैं कल से डाल रखा हूँ तो स्क्रीन ऑन टाइमिंग की थोड़ी सी कमी लगी है, क्योंकि ऑफिशियली जब हटा दिया जाता है ना तो अलग से डालो तो थोड़ी दिक्कतें करता ही करता है। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपका वर्किंग मिल जाता है।
साउंड के प्रोफाइल में हम आते हैं तो जो आपको एक्स्ट्रा नोटिफिकेशन साउंड कंट्रोल देखने को मिलता है ना, वो यहाँ पे ऑफिशियली नहीं है क्योंकि वो हाइपर में ही ऐड किया गया था, तो आपको ये चीज़ यहाँ पे नोटिस नहीं होती। तो कोई बात नहीं, पहले भी यूज नहीं करते थे, अभी यूज नहीं करेंगे, कोई खास फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे लॉन्चर की बात करें तो यहाँ पे एडवांस लॉन्चर रखा गया है, जबकि फॉक्स के अंदर जो कि दी बेस्ट का मैंने टाइटल लिया था उसमें आपको सिंपल लॉन्चर मिल जाता है, ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं मिलता। यहाँ पे आपको जो नोटिफिकेशन के अलावा यहाँ पे नेबर वगैरह देखने को मिलता है, असिस्टेंट वगैरह आपको देखने को मिल जाता है, साथ साथ माइनस वन स्क्रीन का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देता है, डबल टैप टू स्लीप है, अनलॉक के अलग अलग एनिमेशन यहाँ पे दिए गए हैं। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो एक्सपेरिमेंटल कुछ फीचर्स वगैरह आपको मिल जाता है, स्क्रॉलिंग के हैं, फोल्डर ब्लर वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है, ओल्ड विजेट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, सर्च पर मोनेट इफेक्ट आपको मिल जाता है। और अगर हम यहाँ पे आते हैं जो कि अरेंज आइटम है तो आपको यहाँ पे आईफोन वाला स्टाइल मिल जाता है, क्लियर बटन कैसा रखना चाहिए उसके अलग अलग टाइप आपको देखने को मिल जाते हैं, और यहाँ पे टैब को छोटा बड़ा करने का भी ऑप्शन मिलता है, कार्ड के साथ कस्टमाइजेशन भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, यानी जो लॉन्चर है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल दिखाई देता है। और हाँ, जैसे कि हाइपर में लॉन्चर एडवांस रहता है, मॉडिफिकेशन वाला रहता है, तो वहाँ पे लैग स्टटर आता है, स्मूथनेस में कमी आती है, बट मी आई फोर्टीन के टाइम में ये चीज़ आपको नोटिस नहीं होती। कितना भी एडवांस आप लॉन्चर डाल लो ना, आपको जरा सा भी लैग फील नहीं होगा। ये काफ़ी अच्छी बात मुझे लगी है मी यू आई की, जो कि हाइपर में ये चीज़ नोटिस नहीं होती। यहाँ पे आपको जो नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर मिलता है ये बिल्कुल ही सिंपल रहता है, इसमें कुछ भी नया देखने का आपको नहीं मिलता, सब कुछ पहले वाला ही है। साथ साथ यहाँ पे आपको डिस्प्ले के अंदर ऑटो ब्राइटनेस देखने को मिलता है, डार्क मोड आप जैसे ही एक्टिवेट करोगे यहाँ पे आपको डार्क मोड वाले इंडिविजुअल सारे ऐप आपको नजर आ जाते हैं, जो कि सही है। ऑटो ब्राइटनेस आपका वर्किंग ही है, और अभी तक मैं इसे डिफॉल्ट पे ही यूज कर रहा था, बट आप इसे जो अपने हिसाब से चेंज कर लेना, जो कि one sixty ninety one twenty का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आपको गेमिंग करना है फोर्सफुली वन ट्वेंटी के अलावा वन कर लो, आपको बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा, अदरवाइज आप 120 पे भी रख सकते हो। ऑलवेज ऑन यहाँ पे अनलॉक कर दिया गया है, जो कि आप ऑलवेज के लिए सेट कर सकते हो, बट मैं रिकमेंडेड करूँगा टेन सेकंड ही यूज करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको वही टाइम आउट वगैरह का ऑप्शन मिलते हैं, नोटिफिकेशन इफेक्ट्स वगैरह आपको मिल जाता है। वॉलपेपर पर्सनलाइज के अंदर वही नॉर्मल से क्लॉक मिलते हैं, हाइपर वाला क्लॉक तो आपको मिलता नहीं है। बाकी यहाँ पे फॉन्ट्स वगैरह आपको मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, तो इसमें ज़्यादा कुछ यहाँ पे नया नहीं है। हम ऊपर की ओर आते हैं तो यहाँ पे जेटके की तरफ से एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन मिलते हैं, जो कि मैंने ये कस्टमाइजेशन हर एक मोस्टली झटके में दिखा रखा है। तो वही सिमिलर कस्टमाइजेशन आप चाहो तो यहाँ पे स्किप कर सकते हो, जहाँ पे आपको वाईफाई चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है, सिग्नल चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे आप देखो कि कैमरे के पास मिकी माउस का मैंने शॉर्टकट लगा रखा है, और वी ओ बैटरी का साइन, नेटवर्क का साइन आपको चेंज दिखाई दे रहा होगा, जो कि मैंने यहीं से चेंज कर रखा है। और ये हमारा नॉच स्टाइल जो कि अलग अलग लुक में है, तो आपको जो भी चाहिए वो आप यहाँ पे सेट करो और एक बार सिस्टम you I restart करो तो यहाँ से आपका काम बन जाएगा। और यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो अपने पैडिंग वगैरह को, जो कि सही है। अनदर यहाँ पे एडवांस के अंदर आपको मिलता है थीम सर्वर, जो कि चाइना, ग्लोबल, इंडोनेशिया जो भी रखना है रख सकते हो। चार्जिंग के अलग अलग एनिमेशन है और ये प्रॉपर काम करते हैं और काफ़ी अच्छा लगता है। मैं आपको एक दिखाता हूँ, ठीक है।
तो मैंने एक सेट कर रखा है, अगर मैं इसे लॉक कर दूँ, चार्जिंग पे डालूँ तो आप यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से आपको चार्जिंग एनिमेशन दिखाई दे रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने में लगता है। तो अलग अलग आपको यहाँ पे टाइप मिल जाते हैं चार्जिंग के, चीज़ आप यहाँ पे यूज में ला सकते हो। बाकी यहाँ पे आप फोर्सफुली 120 ऑल ऐप का इनेबल कर सकते हो, डिसेबल प्राइवेसी चिप का है, इनेबल सिस्टम मोनिट इफेक्ट्स वगैरह है, इनेबल ब्लर्स का है, नेविगेशन वगैरह का ऑप्शन मिल जाता है, स्क्रीन शूट के मैक्सिमम डिवाइस की लिस्ट मिल जाती है। तो किस डिवाइस का आप फ्रेम रखना चाहते हो स्क्रीन शूट के ऊपर, वो चीज़ आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलता है। अनदर यहाँ पे कुछ स्पूफ के फीचर्स दिए गए हैं जो कि गेमिंग से रिलेटेड है, फोटो स्टोरेज है, स्नैपचैट, नेटफ्लिक्स वगैरह। और यहाँ पे की बॉक्स आपको मिलता है फिंगरप्रिंट का, जो कि एक्स्ट्रा एडवांटेज आपको प्रोवाइड कर देता है फॉक्स एडिशन के कंपेरिजन में। फॉक्स काफ़ी हद तक सिंपल रहता है, जहाँ पे ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं है, लेकिन स्मूथनेस परफॉर्मेंस लाजवाब थी उसकी। और यहाँ पे आपको स्मूथनेस भी बेटर मिलती है, परफॉर्मेंस भी बेटर मिलता है। और यहाँ पे जो जेटके का एक एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन का टैब मिलता है ना, ये और भी ज़्यादा एडवांस बना देता है इस रोम को। अब रही बात पर्सनली कि यहाँ पे टेस्ट रिजल्ट क्या कुछ आता है, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, क्योंकि वो चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है। और कैमरा का जो ई है वो भी यहाँ पे लेटेस्ट वाला ही अपडेट किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और कैमरा हमारा प्रॉपर काम करता है, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। तो डायरेक्ट हम स्विच करते हैं अपने टेस्ट रिजल्ट के ऊपर। सेटअप के टाइम पे कुछ इतने ही आपको बाय डिफॉल्ट एप्लीकेशन मिल जाते हैं, जो कि आप अपने हिसाब से अपना ऐड कर सकते हो बाद में। और हाँ, सबसे बड़ा एडवांटेज जो कि फॉक्स में नहीं देखने को मिला था, वो है बूट लोडर लॉक का स्पूफ ऐड करना, यानी कोई भी ऐसे एप्लीकेशन जो कि बूट लोडर अनलॉक पे काम नहीं करते वो यहाँ पे काम कर जाएंगे, क्योंकि ये चीज़ यहाँ पे ऐड करी गई है, फिक्स करी गई है, जो कि फॉक्स में हमें देखने को नहीं मिला। तो एक सबसे बड़ा एडवांटेज और देखने को मिलता है यहाँ पे। अनदर यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको जो बेसिक और डिवाइस फिक्स मिल जाता है, जबकि वहाँ पे कुछ भी फिक्स नहीं था, आपको खुद से करना पड़ता। तो यहाँ पे आपको रूट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जबकि वहाँ पे रूट करने की जरूरत पड़ेगी। तो एक और सबसे बड़ा एडवांटेज, ये दो बड़े ऐसे एडवांटेज है ना जो कि उसे थोड़ा सा फीका कर देते हैं फीचर्स के मामले में। और एक और चीज़ जो कि बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे थे उस रोम के रिव्यू में कि भाई फोटो स्टोरेज अनलॉक है या नहीं, क्योंकि वहाँ पे देखने को नहीं मिला था, जबकि यहाँ पे ये भी चीज़ आपको देखने को मिलता है। तो ये तीन बड़े एडवांटेज मैं कहूँगा कि यहाँ पे है जो कि फॉक्स में मिसिंग देखने को मिला था। I think ये सारी चीज़ आपको हेल्प करेगी रोम को सिलेक्ट करने में। लेकिन हाँ, एक बार दोनों का रिव्यू जरूर चेक कर लेना, उसके बाद आप डिसाइड कर लेना कि किसके साथ आपको है जो जाना है। बाकी बैटरी ड्रॉप देखो यहाँ पे 80% है, मॉर्निंग में आता है 78, जहाँ पे आप देखोगे 2% का बैटरी ड्रॉप है, एट आवर्स फिफ्टी मिनट का यहाँ पे टाइमिंग देखने को मिलता है स्टैंड बाई ऑफ का, जो कि मैं कहूँगा कि स्टैंड बाई काफ़ी सही है और फॉक्स में भी काफ़ी सही रिजल्ट आया था। ये नॉर्मल सीपीयू टोटल जो कि बेकार है, जबकि फॉक्स में काफ़ी सही था नॉर्मल के टाइम पे। लेकिन यहाँ पे जैसे मैं बूस्ट करता हूँ गेम ड्रॉ की हेल्प से, तो यहाँ पे रिजल्ट बेटर हो जाता है, जो कि चार लाख नौ हज़ार मैक्स है। और मिनिमम यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि तीन लाख सैंतालीस हज़ार एटी एट का परसेंटेज है। तो ये ओवरऑल अच्छा है, जबकि फॉक्स में नॉर्मली अच्छा देखने को मिला था। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने वाइल्ड बूस्ट को ऑन कर रखा था। अनदर यहाँ पे जब मैं वाइल्ड बूस्ट को ऑन को ऑफ करता हूँ, सिर्फ गेम टर्बो में ऐड करता हूँ, जब यहाँ पे तीन लाख सतासी हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख अड़तीस हज़ार है और नाइन्टी वन का परसेंटेज है, जो कि ये भी अच्छा है, बट मैक्स रिजल्ट पे नहीं जाता। यहाँ पे परफॉर्मेंस के मामले में थोड़ा सा कहूँगा कि Fox edition better result perform करता है विदाउट किसी सपोर्ट के।
साथ साथ यहाँ पे गीकबेंच ओवरऑल अच्छा रहता है, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे बैटरी प्रोफाइल में जाके परफॉर्मेंस मोड ऑन करता हूँ, जो कि आप साइन देख पा रहे हो, उसके बाद यहाँ पे गीकबेंच इंप्रूव हो जाता है, जो कि आप यहाँ पे साइड बाई साइड देख सकते हो, दोनों में कितना डिफरेंट आपको नजर आ रहा है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे नोटिस होती है। अनदर यहाँ पे गेमिंग में ultra extreme extreme plus unlock रहते हैं और ये सेम चीज़ हमें फॉक्स में भी देखने को मिला था। बस वहाँ पे आपका जो SafetyNet Pass नहीं था, फोटो स्टोरेज अनलॉक नहीं था, बूट लोडर जो लॉक का स्पूफ है वो ऐड नहीं था। साथ ही साथ यहाँ पे जो कि हमारा अंटूटू स्कोर है ये तो भाई मैक्सिमम सभी रोम के अंदर Poco F5 में सिमिलर ही आते हैं, तो यहाँ पे मैं कहूँगा ठीक है। और हीटिंग भी ज़्यादा नहीं गया, ओनली फोर्टी वन ही गया है, तो ये अच्छा खासा है। अनदर एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है यहाँ पे, Dolby Vision H D R ten plus वगैरह भी आपको देखने को मिलता है। फोटो स्टोरेज तो मैंने आपको शो कर ही दिया। डिवाइस सर्टिफाइड है, SafetyNet वगैरह आपको पास मिलता है, तो ये भी एडवांटेज आपको यहाँ पे मिलता ही मिलता है। बाकी हाँ, गैलरी के अंदर कुछ नए फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, यानी गैलरी यहाँ पे अप टू डेटेड है। तो हाइपर ओएस वाला गैलरी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे मैं लोकल फीचर्स शो कर दे रहा हूँ जो कि मुझे पसंद आए हैं। और हाँ, विजेट्स वगैरह भी अनलॉक है, तो आप विजेट्स वगैरह यूज कर पाओगे। अब रही बात डिसीजन की, भाई दोनों में से किसी एक को पिक करना हो तो पहले ये देख लो, फोर्टीन मिनट में थर्टी सेवन परसेंट चार्ज गया, तो स्पीड अच्छा है। तो मैं यहाँ पे यही कहूँगा कि आपको ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं पसंद है तो आप फॉक्स रोम के साथ जा सकते हो, जहाँ पे आपको फोटो स्टोरेज से मामले में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, बैंकिंग ऐप से रिलेटेड कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। जबकि इस रोम को अगर आप इंस्टॉल करते हो ना, तो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ से रिलेटेड मुझे कुछ भी देखने को नहीं मिला सिवाय एक चीज़ का, ये एक मी you I version है और अभी रन कर रहा है हमारा हाइपर वर्जन। बस ये कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। जबकि यहाँ पर स्मूथनेस की बात करें तो काफ़ी अच्छा है, फीचर्स काफ़ी लाजवाब है, कस्टमाइजेशन भी आपको मिल जाता है, कुछ भी चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करनी पड़ती। बस हाँ, जैसे कि हाइपर ओएस में आपको एनिमेशन देखने को मिलते हैं ना हर जगह पे, वो एनिमेशन यहाँ पे आपको नहीं मिलता। जैसे कि आप देखो कंट्रोल सेंटर में स्वाइप करता हूँ तो ऐसा लगता है पेज में चेंज कर दे रहा हूँ, पेज को लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट किया बस। जबकि हाइपर में आपको एनिमेशन नज़र आता है। तो ये चीज़ आपको हर एक मी में मिसिंग देखने को मिलेगी, जबकि हाइपर में मिलेगी, लेकिन हाइपर में कुछ कुछ चीज़ें और डिसएडवांटेज भी मिलता है, जबकि यहाँ पे नहीं मिलता। तो मैं यहाँ पे ये कह सकता हूँ कि ये हाईली रिकमेंडेड है, तो आप दोनों को एक बार चेक कर लेना। और ऐसे मैंने साइड बाय साइड बताता भी गया हूँ कि क्या क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, तो इससे आपको हेल्प होगी डिसाइड करने में। रही बात डालना कैसे है, तो इसे आप दो तरीके से डाल सकते हो, अपने Recovery से फ्लैश एंड फॉर्मेट रिबूट कर लो, या बैट फाइल रन करके भी इसे इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि ये एक हमारा है जो हाइब्रिड रोम है। बट मैं रिकमेंड करूँगा कि इसे आप Recovery से इंस्टॉल करो, क्योंकि हाइब्रिड है और आप पीसी से इंस्टॉल करते हो तो समटाइम बूटिंग में दिक्कत करेगा, आपका ऑन नहीं होगा। अगर आप Recovery से इंस्टॉल करते हो तो प्रॉपर इंस्टॉल होगा और आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसलिए मैं रिकमेंडेड करूँगा कि आप Recovery का ही यूज करना। बस आज के लिए इतना ही सा था, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और लास्ट में एक इंस्टॉलेशन गाइड ऐड कर दूंगा जिसे आप वॉच करके इसे इंस्टॉल कर पाओगे। और मोस्टली लोग कहते हैं कि भाई इंस्टॉलेशन गाइड की जगह इसी रोम का इंस्टॉलेशन दिखा देते तो बेटर रहता। भाई सेम प्रोसेस है, बस मैं बार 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 पीसी स्क्रीनशॉट डालो, इसे डालो, उसे कनेक्ट करूँ, नहीं करना चाहता, इसलिए एक प्रॉपर गाइड वीडियो बना दिया है जो कि जहाँ पे उस तरीके का मेथड लगेगा मैं वो वीडियो ऐड करता जाऊँगा ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो कन्फ्यूजन किस बात की आती है मुझे ये समझ में नहीं आता, जब मैं आपको इंस्टॉलेशन भी दिखा दे रहा हूँ, बस वो एक गाइड वीडियो है तो सेम टू सेम आप फॉलो कर लो ना, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। और कोई भी ओपिनियन वगैरह देना है तो कमेंट कर सकते हो, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। और अभी जस्ट यहाँ पे एक एंड्रॉइड 16 का हाइपर ओएस अपडेट आया है जिसका वीडियो मैंने आपको दे दिया है, जो कि शायद आपने देख भी लिया होगा, अगर नहीं देखा है तो देख लेना, आपको पता चलेगा कि भाई एंड्रॉइड 16 आने के बाद क्या क्या आपको चेंज देखने को मिलता है हाइपर ओएस में। Okay, so thanks for watching, bye.